नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका VKS physics academy में। जो विद्यार्थी 2022-23 में यानी इसी सत्र में एमएससी में एडमिशन लेना चाहते हैं या जिन्होंने एमएससी में एडमिशन ले लिया है MGSU university Bikaner के अंदर, वो विद्यार्थी ध्यान दें कि उनका एग्जाम पैटर्न और syllabus है वो पूर्ण तरीके से बदल गया है। पहले दो एग्जाम होते थे एमएससी प्रीवियस और एमएससी फाइनल के, और उनके अंदर चार-चार पेपर थे, टोटल आठ पेपर होते हैं। अब क्या है, semester system यहाँ पे लागू हो गया है और डिटेल से इसका syllabus भी जारी हो गया है। पहले आपको दो एग्जाम देने होते थे, अब आपको टोटल चार एग्जाम देने होंगे और डिटेल से इसका syllabus भी हम देखेंगे। तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और एमएससी के syllabus के अकॉर्डिंग जो वीडियो lectures हैं और नोट्स हैं वो भी आपको प्रोवाइड कराने की पूरी कोशिश करेंगे। तो जितने भी विद्यार्थी आपसे जुड़े हुए हैं जो एमएससी में एडमिशन लेना चाहते हैं फिजिक्स के अंदर या जिन्होंने एमएससी में एडमिशन ले लिया है, उन विद्यार्थियों तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचाएं। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और आपको पूरी डिटेल वीडियो जो है, पूरी नोटिफिकेशन जो भी यूनिवर्सिटी की तरफ से आता है उनकी जानकारी हम उपलब्ध करवाते रहते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं MSc physics प्रोग्राम और यहाँ पर ये नॉर्मल ये चीज़ें बताई गई हैं, कोड वगैरह ये आप यूनिवर्सिटी की साइट से इसको डाउनलोड करके देख सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको syllabus के बारे में, मुख्य रूप से सेमेस्टर प्रणाली के बारे में बताना चाहता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सेमेस्टर फर्स्ट के अंदर आपके पास चार पेपर होंगे। इनके यहाँ पर तो दे रखे हैं कोर्स के code F S physics zero zero एक जीरो एक, ठीक है, और ब्रांच आती है इसमें मैथमेटिकल फिजिक्स। इसके अलावा सेकंड है क्लासिकल मैकेनिक्स, एक है क्वांटम मैकेनिक फर्स्ट और एक है स्टैटिकल मैकेनिक्स। इस प्रकार से यहाँ पर आप देख सकते हैं चार एग्जाम हैं, चार पेपर हैं। और यहाँ पर इसके अलावा जो मुख्य बात है वो है आप देखें मैक्सिमम मार्क्स। यहाँ पर आपको इंटरनल मार्क्स दस दस भेजे जाएंगे प्रत्येक पेपर के लिए और चालीस नंबर है वो आपको एग्जाम के अंदर लेने होंगे, यानी आपका टोटल एग्जाम पेपर है वो चालीस नंबर का होगा, जैसे कि बीएससी इंटीग्रेटेड के अंदर होता है या बीए इंटीग्रेटेड के अंदर होता है, इस प्रकार से ही उसका पैटर्न है, वही यहाँ पर एमएससी का भी किया गया है। और आपको मिनिमम पास मार्किंग है वो है पच्चीस परसेंट, तो काफ़ी आसान हो गई एमएससी अब। इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो सिर्फ आपको तेरह नंबर लेने हैं प्रत्येक पेपर के अंदर। और अब हम इसके आगे इसकी बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो आपको प्रैक्टिकल भी करने होंगे सेमेस्टर में, जिसके अंदर प्रैक्टिकल जो है वो भी चालीस मार्क्स का है और दस इसके इंटरनल मार्क्स हैं, उसमें आपको अठारह नंबर लेने पड़ेंगे मिनिमम, यानी कि छत्तीस परसेंट जो है वो यहाँ पर आपको लेने पड़ेंगे। इसके बाद हम बात करें सेमेस्टर सेकंड में, तो सेमेस्टर सेकंड के अंदर आप देख सकते हैं इसी प्रकार से आपको पैटर्न तो वही है, लेकिन यहाँ पर जो ब्रांचेज हैं वो यहाँ पे चेंज हो जाएंगी। यहाँ पर क्वांटम मैकेनिक्स सेकंड आ जाएगी, यानी थोड़ी सी एडवांस तरीके से आप कह सकते हैं। सेकंड पेपर जो है सेकंड सेमेस्टर में वो है इलेक्ट्रोडायनेमिक्स का और प्लाज्मा फिजिक्स का।
फिर है एटॉमिक एंड मॉलिक्यूलर फिजिक्स और लास्ट में है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस। ये इस प्रकार से आपको चार पेपर बना के दे दिए, चार ब्रांचेस के अकॉर्डिंग। ये आपका सेकंड सेमेस्टर है। इसके डिटेल syllabus जो है वो आपको अलग वीडियो में बताएंगे, क्योंकि इस वीडियो में बताना इतना संभव नहीं है। और इसी प्रकार से सेकंड सेमेस्टर के अंदर भी दो प्रैक्टिकल हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं उनके कोड भी दे रखे हैं, practical lab third, practical lab fourth, और वही इनके मार्क्स हैं जो फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर हैं। सेमेस्टर थर्ड के अंदर यानी जब आप दो सेमेस्टर दे देंगे तो आप लगभग प्रीवियस को तो कंप्लीट कर चुके होंगे, फिर आप नेक्स्ट सेशन के अंदर यानी कि फाइनल के अंदर जब जाएंगे तो दो सेमेस्टर आपको वहाँ मिलेंगे। इसी प्रकार यहाँ पर देख सकते हैं कंडेंस मैटर फिजिक्स, ये आपकी पहला पेपर होगा। इसके अलावा न्यूक्लियर और पार्टिकल फिजिक्स, इसके अलावा एडवांस कंडेंस मैटर फिजिक्स, यानी इसके अंदर थोड़ा बेसिक नॉलेज मिलेगा और एडवांस के अंदर आपको इससे ज़्यादा हाई लेवल की जो फिजिक्स है कंडेंस मैटर फिजिक्स वो पढ़नी है। इसके बाद न्यूक्लियर रेडिएशन डिटेक्शन, यानी कि वो अपने जो बीएससी के अंदर हम पढ़ते हैं एक्सीलेटर डिटेक्टर, वही वाला पार्ट है, इसमें थोड़ा सा एडवांस हो जाएगा। इसके बाद हम बात करें तो एक लास्ट पेपर इसके अंदर और है physics of semiconductor devices, यानी आपको पर्टिकुलर सेमीकंडक्टर डिवाइसेस के बारे में पढ़ना है। इसके बाद इसमें भी एक पेपर और अभी रह गया, digital electronics and communication electronics, यानी इसमें सैटेलाइट वगैरह ये सब चीज़ें आ जाती हैं, और माइक्रोवेव इलेक्ट्रॉनिक्स, इसमें शायद ये ओब्लिक करके दिया है, तो या तो इसके दो पार्ट हैं, यहाँ दो इसके अंदर पार्ट लगेंगे, इन दोनों से ये एक पेपर पूरा बनेगा। इसके बाद इसमें भी दो प्रैक्टिकल्स हैं। इसके बाद हम देखें सेमेस्टर नंबर चार, तो सेमेस्टर चार के अंदर आप देख सकते हैं फर्स्ट पेपर जो आपका है वो है प्रोग्रामिंग और कंप्यूटर मेथड का, यानी कि जो बीएससी फाइनल के अंदर आप एनए पढ़ते हैं, न्यूमेरिकल एनालिसिस पढ़ते हैं, वही बुक्स हैं, उसमें थोड़ा सा ज़्यादा एडवांस चीज़ें आ जाएंगी, कुछ मेथड अलग आ जाएंगी, बाकी उसी टाइप के जो सिम्पसन रूल है, जो आपका रोंगे कुत्ता मेथड इसके अंदर आ जाता है। इसके अलावा जो ये न्यूटन का जो फॉरवर्ड फार्मूला है, न्यूटन बैकवर्ड फार्मूला है, ये सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं। इसके बाद हम देखें इसका सेकंड पेपर है वो है physics of nano materials and nano structures, यानी जो नैनो टेक्नोलॉजी है आपकी, नैनो जैसे हम बात करें तो टेन की पावर माइनस नौ को नैनो कहते हैं, तो यहाँ पर जो ये बहुत ज़्यादा सूक्ष्म माइक्रो जो पार्टिकल्स होते हैं उनके बारे में आपको पढ़ना है, नैनो मटेरियल्स और नैनो स्ट्रक्चर्स। तो इसके अलावा आपको ये कहना चाहूँ कि semester system के अंदर क्या है, आपको ज़्यादा ब्रांचेज पढ़ने का मौका मिलेगा, तो आपको ज़्यादा नॉलेज भी प्राप्त करेंगे। और नॉर्मल जो पहले एमएससी होते थे उसमें सिर्फ चार बुक्स लगती हैं एक सेशन के अंदर, और नेक्स्ट सेशन में चार बुक लगती हैं, यानी टोटल आठ बुक्स लगती हैं। और उन आठ बुक्स के अंदर इतना ज़्यादा मटेरियल्स आप कह सकते हैं कि वैसे तो पढ़ने को ज्ञान अनंत होता है, कितना ही पढ़ सकते हैं हम, लेकिन फिर भी यहाँ पर आपको अलग अलग ब्रांचेस के अकॉर्डिंग वैल्यू पढ़ने को चीज़ें मिलेंगी तो आपका नॉलेज है वो थोड़ा बढ़ेगा। इसके बाद इसका जो थर्ड पेपर है उसमें तीन पार्ट आते हैं, physics of laser and laser application. जैसे हम बीएससी के अंदर पढ़ते हैं ऑप्टिक्स में लेजर, उसमें तो सिर्फ एक यूनिट दी गई है, यहाँ पर एक पूरा आप कह सकते हैं कि इसमें काफ़ी मटेरियल्स आ जाएगा, लेजर्स के और भी टाइप्स इसमें आ जाएंगे। इसके अलावा सॉलिड स्टेट फिजिक्स और डिसऑर्डर्ड सिस्टम, यानी जो अपना ठोस अवस्था भौतिकी हम पढ़ते हैं बीएससी के अंदर, तो जिन विद्यार्थियों ने बीएससी को अच्छे से पढ़ा है, अपने खुद के दम पर और क्लासेज अटेंड की हैं, तो उन विद्यार्थियों को जो चीज़ें इसमें रिपीट हो रही हैं, जो ब्रांच इसमें रिपीट हो रही है, उनमें दिक्कत नहीं आएगी, उनको आसान लगेगा। लेकिन जो ऐसे विद्यार्थी हैं जो उनके मार्क्स तो आगे पास हो गए बीएससी में, लेकिन वो एमएससी करना चाहते हैं, तो उनको यहाँ पे प्रॉब्लम होगी, क्योंकि बिना बेसिक ज्ञान के आप एडवांस चीज़ें नहीं पढ़ सकते हैं। इसके अलावा एडवांस क्वांटम मैकेनिक्स आ गई। पहले आपने देखा दो ब्रांच क्वांटम मैकेनिक्स की पहले भी आ चुकी हैं पहले के सेमेस्टर के अंदर, क्वांटम फर्स्ट, क्वांटम सेकंड, और अब ये एडवांस क्वांटम मैकेनिक्स यानी और भी हाई लेवल की ब्रांच आपको यहाँ मिलेंगी। फिर हम बात करें पेपर थर्ड की, तो पेपर थर्ड के अंदर physics of microwave and photonic devices, यानी यहाँ पर आप ये कह सकते हैं फोटोनिक जो प्रकाशीय युक्तियाँ हैं जो लाइट्स पे डिपेंड करती हैं उनके बारे में, और माइक्रोवेव यानी सूक्ष्म तरंगों से संबंधित जो चीज़ें हैं, ओवन वगैरह, ये सारी बातें आप कह सकते हैं इसमें आ जाती हैं। और इसी का सेकंड पार्ट है science and technology of renewable energy, यानी जो ऐसी चीज़ें जिनको आप दोबारा से रिन्यू करके काम में ले सकते हैं उनके बारे में, और मेडिकल फिजिक्स यानी कि फिजिक्स का मेडिकल में क्या यूजेज है इसके बारे में, ये तीन यहाँ पर बुक्स आप कह सकते हैं लगेंगी सेकंड पेपर में। इसके बाद आप यहाँ देखें तो प्रैक्टिकल इसके अंदर, और प्रैक्टिकल आप देख सकते हैं यहाँ पर तीस नंबर का एग्जाम जो एक्सटर्नल है, इंटरनल है दस नंबर का, और पंद्रह मार्क्स जो हैं वो यहाँ पर लेने पड़ेंगे। और इसके बाद इसमें सेकंड प्रैक्टिकल जो है वो आप देख सकते हैं ये भी तीस नंबर का ही है एक्सटर्नल। और यहाँ पर एक अपना जो प्रोजेक्ट होता है वो प्रोजेक्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये प्रोजेक्ट है, ये यहाँ पर आपको दस नंबर का प्रोजेक्ट है, दस इंटरनल है, और यहाँ पर मिनिमम आपको आठ मार्क्स वो लेने पड़ते हैं। अब इसके बाद में स्टार्ट होता है इसका डिटेल जो आपका पूरा का पूरा syllabus है वो। तो ये syllabus जो है मैं एक अलग वीडियो बना के आपको बताऊंगा, आप कमेंट कर देना अगर आपको syllabus बताना हो चाहिए, अभी जानकारी चाहिए तो मैं आज या कल ही वीडियो बना दूंगा इसके ऊपर, वरना मैं अपने अकॉर्डिंग जैसे टाइम मिलेगा वैसे बना दूंगा। तो आप वीडियो को शेयर ज़रूर करें, क्योंकि ज़्यादातर विद्यार्थी जो है उनको सूचना नहीं होती है, उनको इन्फॉर्मेशन नहीं होती है, या वो किसी सस्पेंस में रह जाते हैं। तो सभी विद्यार्थियों तक जो है वो ये पूरी सूचना पहुँचे और वो इसके अकॉर्डिंग अपना फैसला करे, अपने बुक्स वगैरह जो है उनका अरेंजमेंट करे। और तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर देना। और इस चैनल पर आपको हमेशा नई नई चीज़ें जो हैं, एडवांस चीज़ें, एमएससी, अब जैसे हम हमारे चैनल के ऊपर लगातार बीएससी, bsc bed और MGSU university से या बाकी यूनिवर्सिटी से जो भी अपडेट्स आती रहती हैं विद्यार्थियों से संबंधित, वो सभी अपडेट आपको देते हैं। और उनका काफ़ी सपोर्ट भी विद्यार्थियों का हमें मिला है। लगभग सत्रह हज़ार सब्सक्राइबर होने वाले हैं ओनली बीएससी चैनल के ऊपर। इसके अलावा ज़्यादातर विद्यार्थी जो है उनसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि हमारे, मैंने एक कम्युनिटी में इमेज भी डाली थी जिसके अंदर सिर्फ बीस परसेंट विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया है। अस्सी परसेंट विद्यार्थी बिना सब्सक्राइब करके हमारी वीडियोज़ देखते हैं। तो कृपया वो विद्यार्थी भी सब्सक्राइब कर लें जिससे कि उनको भी फ़ायदा हो और हमें मोटिवेशन मिले, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो जो है ज़्यादा मेहनत विद्यार्थियों के लिए कर सकें। क्योंकि मोटिवेशन एक बड़ी चीज़ होती है। मोटिवेशन होने से हम काम दोगुनी रफ्तार से करते हैं। डिमोटिवेट हम होके नॉर्मल काम भी हम करने में ज़्यादा टाइम लगा देते हैं, क्योंकि जब तक हमारी उसमें मोटिवेशन नहीं होगा तब तक हम काम करने के प्रति ज़्यादा इच्छुक नहीं होते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।